चलिए यहाँ पे हम बात करने वाले किसकी, IP Telephony की। IP Telephony होती क्या है? आईपी का मतलब हो जाता है इंटरनेट प्रोटोकॉल और टेलीफोनी का मतलब हो जाता है कॉल करना, कॉल रिसीव करना। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग करके टेलीफोन जैसी फैसिलिटी उपयोग करना क्या कहलाता है, IP Telephony. इसका मतलब है इंटरनेट के माध्यम से सीधे सीधे कॉल करना। उदाहरण के लिए कोई मोबाइल में मोबाइल एप्लीकेशन जैसे व्हाट्सअप है या फिर फेसबुक मैसेंजर है या फिर कोई अन्य एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से आप सीधे क्या कर पा रहे हो, बिना सिम के, बिना सिम के आप सामने वाले व्यक्ति से वॉइस कॉल कर पा रहे हो, वीडियो कॉल कर पा रहे हो। इस सारी चीज़ें फैसिलिटी कहाँ पे मिल रही है आपको, बिना सिम कार्ड के। तो सिंपल हम बोले तो बिना सिम कार्ड के इंटरनेट के माध्यम से अगर कोई व्यक्ति सामने वाले से बातचीत कर पा रहा है तो उसी को हम बोल देते हैं IP Telephony. ठीक है, सिंपल आप एक लाइन में याद रख सकते हैं। तो यहाँ इंटरनेट के माध्यम से कॉल करने की फैसिलिटी क्या कहलाई, IP Telephony. दूसरी चीज़ अगर बात करें इसमें तो IP Telephony मतलब internet telephony, internet protocol telephony बोल सकते हैं इसको। बिना सिम के साथ में जो है मोबाइल सिग्नल के भी मोबाइल पर वाई पब्लिक वाईफाई का इस्तेमाल करके वॉइस कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं। ये सारी फैसिलिटी हमको मिल जाती है इंटरनेट टेलीफोनी के माध्यम से। ठीक है, और इसका जो है केंद्र सरकार ने भी इसको जो है मंजूरी दे दी है। मतलब जो आपकी ट्राई है, telecom regulatory authority of India, जो दूरसंचार नियामक कंपनी है, रेगुलेशन कंपनी है, उसके द्वारा ये तकनीक सुझाई गई है और ये मंजूर भी है, मतलब वैलिड भी है एक प्रकार से। सरकार ने दूरसंचार कंपनियों को इसे लागू करने के निर्देश दिए हैं। इसका उद्देश्य जो होता है उपभोक्ताओं को खराब नेटवर्क और कॉल ड्रॉप से होने वाली जो दिक्कत होती थी उससे राहत दिलाना था। साथ ही इसके कुछ फ़ायदे होते हैं, जैसे वॉइस नेटवर्क की लागत कम होती है, डिवाइस मैनेजमेंट की लागत भी कम होती है, सेंट्रलाइज नेटवर्क जो कंट्रोल है और मैनेजमेंट आसान हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूटेड कॉल सेंटर एप्लीकेशन के लिए उपयोग माध्यम से ग्राहकों की संतुष्टि में काफ़ी वृद्धि हो गई है। इसकी वर्किंग की अगर बात करें तो IP Telephony इंटरनेट पर डिजिटल माध्यमों से बात करने के इंटरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग करने के लिए काम करती है। पारंपरिक फ़ोन सिस्टम के बजाय इस तकनीक का उपयोग करके व्यवसाय के मालिक एक इंटरनेट कनेक्शन के साथ हार्डवेयर और एप्लीकेशन का अधिक प्रभावी ढंग से कम्युनिकेशन करने के लिए लाभ उठा सकते हैं। साथ ही IP Telephony का लाभ उठाकर उपयोगकर्ता जो यूज़र होते हैं, वॉइस है, डेटा है, वीडियो है, मल्टीमीडिया टेक्निक है, इनके सभी के साथ जुड़ सकता है। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट जो टेक्निक है वो है VoIP, voice over internet protocol. तो ये भी एक प्रकार की IP Telephony है। IP Telephony जो होती है वीडियो आडियो सभी के साथ काम करती थी, वीडियो के साथ भी काम करती थी और ऑडियो के साथ भी काम करती थी, साथ ही अन्य मल्टीमीडिया मैसेज के साथ भी ये काम करती थी। परंतु वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल सिर्फ वॉइस के साथ काम करती है। तो हम सिंपल बोलें तो IP Telephony का सबसेट के रूप में देखा जाए तो वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल मिलता है। इंटरनेट का प्रयोग करके आपको वॉइस कॉल करने की फैसिलिटी अगर मिल जाए आपके विभिन्न डिवाइसेस के अंतर्गत तो उसे बोला जाता है VoIP, चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो VOIP का पूरा नाम होता है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल। यह एक उन्नत तकनीक है जो कि IP Telephony का एक सबसेट होती है, जो व्यवसाय और कर्मचारी को पारंपरिक फ़ोन लाइन के साथ अधिक प्रभावी ढंग से कम्युनिकेशन करने की अनुमति देता है। इसके साथ ही वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल एक प्रचलित IP Telephony इम्प्लीमेंटेशन है जो केवल वॉइस कम्युनिकेशन को ही सपोर्ट करता है। ध्यान रखिए इस चीज़ को। इसके अलावा इस तकनीक को IP Telephony के रूप में भी जाना जा सकता है। हालांकि IP Telephony का सबसेट यानी कि उसी का एक प्रकार है ये, जो सिर्फ वॉइस को सपोर्ट करता है, क्योंकि यह डाटा के संचारित पैकेटों के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। पारंपरिक phone system public switch network का काम करते हैं, लेकिन VOIP हमारी आवाज़ को इन्फॉर्मेशन के पैकेट में परिवर्तित कर देता है जिसे इंटरनेट पर प्रसारित किया जा सकता है। इसके साथ ही इंटरनेट विशेष जो प्रोटोकॉल होते हैं जिसे TCP/IP यानी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और एक इंटरनेट प्रोटोकॉल जो एक आधारभूत प्रोटोकॉल कहे जाते हैं। जब भी कोई व्यक्ति इंटरनेट से जुड़ता है तो इन प्रोटोकॉल का विशेष रूप से उपयोग करेगा, तभी वो इंटरनेट से जुड़ेगा। यानी कि डेटा को भेजने और प्राप्त करने के लिए TCP और एक डिवाइस की पहचान के लिए IP इसका उपयोग करता है। इसलिए इस आ, इसका जो विकास है वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल इसको कहा जाता है। Voice over internet protocol internet पर टेलीफोन सेवा से अधिक है। यह एनालॉग फ़ोन जो सिग्नल है उसको डिजिटल सिग्नल में बदल देता है जिसे इंटरनेट पर भेजा जा सकता है। साथ ही यह तकनीक जो होती है वीडियो डेटा कॉन्फ्रेंसिंग और डेस्कटॉप शेयर को भी शामिल करती है। VoIP पारंपरिक फ़ोन कंपनियों द्वारा उपयोग किए जाने वाले स्टैंडर्ड फ़ोन लाइन की तुलना में कम्युनिकेशन करने के लिए काफ़ी किफ़ायती मानी जाती है, मतलब अच्छी मानी जाती है, ऐसा हम बोल सकते हैं। इसमें कुछ फैसिलिटी होती है जैसे लंबी दूरी के लिए शुल्क कम लगता है, ट्रैवल की लागत भी कम होती है। यहाँ पे वॉइस एंड डेटा के लिए एक ही नेटवर्क का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा वॉइस मेल की फैसिलिटी होती है, कॉन्फ्रेंसिंग कॉलिंग होती है, कॉलर आईडी यहाँ हो सकती है ध्यान में, कॉल फॉरवर्डिंग की फैसिलिटी, अनलिमिटेड लॉन्ग डिस्टेंस यहाँ देखने को मिल जाता है और रिपीट डायलिंग हो जाती है। ये सारी फैसिलिटी कहाँ मिल जाती है? वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल के अंतर्गत मिल जाती है। इसके अलावा IP Telephony और वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल की अगर बात करें तो IP Telephony जो है दो या दो से अधिक यूज़र के मध्य वीडियो कम्युनिकेशन को भी सपोर्ट करती है, जबकि VoIP यानी वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है एक प्रचलित IP Telephony इम्प्लीमेंटेशन है जो सिर्फ वॉइस कम्युनिकेशन को सपोर्ट करती है। बस दोनों में इतना अंतर आप समझ लीजिए। इसके अलावा IP Telephony का उपयोग संभावित रूप से उत्पादकता बढ़ाने के लिए किया जाता है। VoIP phone call को इंटरनेट से जोड़ने के लिए एक लैन का उपयोग करती है। तो ये दोनों में आप थोड़ा सा अंतर यहाँ पे देख सकते हैं। एक चीज़ और होती है इसके अंतर्गत Softphone. जब हम IP Telephony का उपयोग करेंगे तो सिंपल सी बात है, हमको फिजिकल फ़ोन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि सिम कार्ड का उपयोग नहीं करना है, तो हमको एक सॉफ्टवेयर के फ़ोन की ज़रूरत पड़ेगी। सॉफ्टवेयर फ़ोन, जैसे आप स्काइपी नाम सुने होंगे, माइक्रोसॉफ्ट ने इसको ले लिया हालांकि अभी, तो स्काइपी में हमको Softphone की फैसिलिटी मिलती थी। स्क्रीन पर ही हमको एक क्या मिल जाता है, Softphone, जिसमें हम बटन इस प्रकार कैलकुलेटर का उपयोग करके कॉलिंग कर सकते हैं और इंटरनेट के माध्यम से सामने वाले व्यक्ति से बातचीत कर सकते हैं। इसी को बोला जाता है Softphone. तो इस प्रकार देखिए यहाँ पे कुछ बटन दी है कैलकुलेटर के फॉर्म में, यहीं आपको सॉफ्टवेयर के बेस में वॉल्यूम दिया है घटाने बढ़ाने का, सीधे नंबर डायल कीजिए, कॉल करिए, होल्ड करिए, ट्रांसफ़र करिए, सारी फैसिलिटी आपको कंप्यूटर या मोबाइल के अंतर्गत सॉफ्टवेयर में मिल जाती है। इसलिए इसको बोला जाता है Softphone. तो Softphone मतलब कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग किसी भी डिवाइस से इंटरनेट पर फ़ोन कॉल करने के लिए किया जाता है, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे वो टैबलेट हो, चाहे मोबाइल हो। तो इन सभी में किसी सॉफ्टवेयर का उपयोग करके क्या करना, कॉल करना, इंटरनेट का प्रयोग करके, इसे बोला जाता है Softphone. एक Softphone यूज़र को वास्तविक भौतिक टेलीफोन के बिना टेलीफोन कॉल करने की अनुमति देता है। पहले तो हमने बात करे थे किसकी, हमने बात करे थे बिना सिम के इंटरनेट पर कॉलिंग करने की, IP Telephony. अब हम बात करें बिना फिजिकल फ़ोन के भी हम क्या कर सकते हैं, कंप्यूटर का प्रयोग करके कॉल कर सकते हैं, जिसे हम बोल देते हैं Softphone. Softphone को कभी-कभी क्लाइंट भी कहा जाता है, ठीक है। इसके अलावा Softphone एप्लीकेशन एक हेडसेट या माइक्रोफोन के साथ मिलकर काम करते हैं, मतलब जो हमारा ईयरफोन होता है, एक विशेष VoIP phone, hard phone या एनालॉग टेलीफोन एडाप्टर नामक डिवाइस का उपयोग करती है, जो स्टैंडर्ड टेलीफोन हैंडसेट से VOIP कॉलिंग की सुविधा देता है। इसके अलावा Softphone जो है अक्सर मोबाइल या घर के यूज़र के साथ जुड़े होते हैं। ऑफिस के ऑफिस कर्मचारी भी पारंपरिक डेस्क फ़ोन की जगह किसका उपयोग कर सकते हैं, Softphone, जो उनके लिए काफ़ी सुविधाजनक हो सकता है। Softphone जो होता है उसको किसी भी डिवाइस जैसे कि डेस्कटॉप है, मोबाइल है या फिर अन्य कोई कंप्यूटर है, उस पर इंस्टॉल कर सकते हैं और इसकी फैसिलिटी का उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमने यहाँ पे किसके बारे में जाना, हमने जाना यहाँ पे IP Telephony के बारे में, ठीक है। IP Telephony क्या है, IP Telephony का मतलब हो जाता है इंटरनेट का प्रयोग करके या बिना सिम का उपयोग करके इंटरनेट के माध्यम से कॉल करने की फैसिलिटी क्या कहलाती है, IP Telephony. दूसरे इसके फ़ायदे भी जाने, इसकी वर्किंग क्या है वो भी हमने देख लिए। VoIP देखें, IP Telephony का ही सब रूप होता है जिसके द्वारा हम वॉइस जो है वॉइस कॉल कर सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। इसके अलावा हमने बात करें किसकी, Softphone की। तो Softphone जो होता है वो क्या होता है, फिजिकल फ़ोन की अपेक्षा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता है जिसके माध्यम से हम कॉल कर सकते हैं। तो आपको तीनों चीज़ें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और आपको नोट्स के लिए आपको वेबसाइट फॉलो करना है, अगर आपने फॉलो कर लिए हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं किए है तो आप देख लीजिए Sarkar Study Waves dot com, यहाँ पे आप जाओगे कंप्यूटर कोर्स में, नोट्स में आपको आपके कोर्स की नोट्स यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है।